Hello everyone, welcome to Chahal Academy. This is Anubhav Deepani, faculty at Chahal. 10th of October 2021 को आप सभी लोगों ने UPSC का जो प्रीलिम्स है वो अटेम्प्ट किया होगा, और जिन लोगों ने इस साल का प्रीलिम्स अटेम्प्ट नहीं किया है उनके लिए भी ये वीडियो उतना ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग UPSC के पेपर का Analysis करने वाले हैं, साथ ही साथ ये देखने वाले हैं कि cut off जो है, एक्सपेक्टेड cut off वो कितना जाएगा अलग अलग कैटेगरीज के लिए, प्लस किस क्वेश्चन से कितने सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चंस आए थे, कैटेगराइजेशन किया जाएगा उसका। इसके अलावा जो नई चीजें हमें सीखने को मिली हैं इस बार के प्रीलिम्स के लिए कि अगले साल के प्रीलिम्स के लिए हमें किस तरीके से तैयारी करनी है, and the most important thing जो सरप्राइजेस हमें देखने को मिले हैं UPSC की तरफ से, उसके बारे में भी हम लोग बातें करेंगे। So let's start our video. सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देखते हैं, कैटेगराइजेशन करने की कोशिश करते हैं टॉपिक वाइज, जितने भी हमारे सब्जेक्ट्स हैं as you can see year wise हम लोग उसे देखते हैं। अगर सबसे पहले हम लोग बात पॉलिटी से स्टार्ट करें तो 2016, 17, 18, 19, 20 और 2021 इसका कंपैरिजन हम लोग करने की कोशिश करते हैं। Right now you just need to focus on one point कि अगर आप 2017 के 21 पॉलिटी के जो क्वेश्चंस है अगर आप उनको थोड़ा सा इग्नोर कर देते हैं तो आपको सारे के सारे पॉलिटी के जो क्वेश्चंस हैं वो थोड़े से इंक्रीजिंग ऑर्डर में देखने को मिलेंगे। प्लस इस साल भी 18 क्वेश्चंस पॉलिटी के थे। यहां पर हमें एक हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर, यहां पर हम लोग हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर को साथ में लेकर चल रहे हैं। यहां पर एक सरप्राइजिंग फैक्टर आपको देखने को मिलता है, क्योंकि पिछले दो सालों से जैसा कि हम लोग देखें यहां पर UPSC ने उतना ज्यादा फोकस हिस्ट्री पे नहीं किया था, बट इस साल 21 क्वेश्चंस जो हैं हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर से आए हैं। अगर आप इसे और भी सेग्रीगेट करना चाहते हैं, you would be able to see in a very very easy way that art and culture से 7 क्वेश्चंस आए थे, एंशिएंट हिस्ट्री से सिर्फ एक क्वेश्चन आया था, और मिडिवल हिस्ट्री जिसे कई बार हम लोग बहुत ज्यादा इग्नोर कर देते हैं उससे इस बार 5 क्वेश्चंस आए थे, राइट। ज्योग्राफी अगर हम लोग देखें तो ये एवरेज लेवल पे ही चलता आ रहा है, इस साल भी 11 ही क्वेश्चंस आए थे। अगर आप 6, 10, 11, 13 इन सब का एवरेज लिखा लें तो लगभग लगभग 9 से 11 के बीच में ही बैठता है। So this was not that surprising. Economy से थोड़े से ज्यादा क्वेश्चन इस बार आए हैं, if you could compare the economy question of 2021 to other years. यहां पर एक इंपॉर्टेंट फैक्टर ये है कि इकोनॉमी में हर बार ऐसा होता था कि जो करंट अफेयर्स के क्वेश्चन है वो काफी ज्यादा पूछे जाते थे, लेकिन इस बार जो ट्रेडिशनल थ्योरीज हैं इकोनॉमी की, चाहे वो डिमांड पुल इन्फ्लेशन जैसी चीजें हो या फिर इंटरेस्ट रेट से रिलेटेड जो क्वेश्चन हो, उसे पूछा गया था। एक और चीज यहां पर हम लोग एडअप करना चाहेंगे, जो इकोनॉमिक सर्वे का वीडियो हम लोगों ने आपको प्रोवाइड किया था, if you have seen that video, उस इकोनॉमिक सर्वे से भी काफी हद तक डायरेक्टली या इनडायरेक्टली क्वेश्चन इस बार के इकोनॉमी के क्वेश्चंस में आपको देखने को मिले थे। Science and technology again 13 questions हैं, कुछ पिछले कुछ साल में थोड़े से कम थे, 9, 7 और 8, लेकिन अगर पिछले 4 साल में आप यहां पर कंपेयर करने की कोशिश करें तो आपको सीधे तौर पर 13 क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कुछ, रिलेटेड कुछ सरप्राइजेस हैं जो आने वाली स्लाइड्स में हम लोग देखेंगे। एनवायरमेंट अगेन हम सभी को पता है कि जो एनवायरमेंट है पिछले कुछ सालों से दूसरे सब्जेक्ट्स को ओवरलैप करने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि जैसे जैसे क्लाइमेट बदलता जा रहा है, ग्लोबल वार्मिंग की चीजें हो रही हैं, डिजास्टर मैनेजमेंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता जा रहा है, तो UPSC भी ग्राउंड लेवल डेवलपमेंट के लिए एनवायरमेंट को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस दे रहा है, और वो इंपॉर्टेंस UPSC ने 2020 में भी दी है, क्योंकि 16 क्वेश्चंस यहां पर पूछे गए थे। सबसे बड़ा जो सरप्राइज हमें मिला है guys, that is current affairs. आप 2016 से अगर आप कंपेयर करें तो यहां पर 34, 26, 27, 27, 23 रिस्पेक्टिवली 2016 से 20 तक के सालों में हमको देखने को मिले हैं। बट 2021 में ये करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस जो हैं वो डबल डिजिट तक भी नहीं पहुंचे हैं। करंट अफेयर्स के साथ साथ साइंस एंड टेक्नोलॉजी भी एक तरीके से हमारे लिए सरप्राइज ही रहा है। इस सरप्राइज में कुछ लेयर्स हैं जो हम लोग आने वाली स्लाइड्स में अब देखेंगे। सो, अब हम लोग थोड़ा चलते हैं अपने cut off की तरफ। यहां पर एज you can see ये एक्सपेक्टेड cut off जो है 2021 का तो है ही, इससे पहले हम लोग पिछले कुछ साल के cut off देख लेते हैं। जनरल का cut off if you could see 2018 और 19 में 98 गया था। 2020 का cut off जो हमें कुछ ही दिन पहले यूपीएससी की तरफ से पता चला है that is 92.51। इस साल का हमारा जो एक्सपेक्टेड cut off रहेगा जनरल कैटेगरी का वो लगभग 92 के आसपास ही रहेगा। हो सकता है कि पिछला जो cut off है वो रिपीट हो जाए कहीं ना कहीं, लेकिन इसमें एक चीज आपको नोटिस रखनी है, प्लस माइनस थ्री हम लोग फिलहाल लेके चल रहे हैं। cut off थोड़ा सा बढ़ा, it could go to 95, लेकिन अगर थोड़ा सा और कम हुआ it could actually decrease to 89। यहां तक कि अगर हम लोग ओबीसी के लिए देखें तो यहां पर 90 cut off रहने की संभावना है, ईडब्ल्यूएस के लिए 78, एससी के लिए 75 एंड एसटी के लिए 70। प्लीज do remember ये जो प्लस माइनस थ्री का फॉर्मूला है आपको हर कैटेगरी में यहां पर इंप्लीमेंट करना है। अब आते हैं हम लोग अपने असली Analysis पे। जो सरप्राइजेस हमें देखने को मिले हैं UPSC PRELIMS 2021 में, वो सरप्राइजेस काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। Let's go to that. सबसे पहला जो सरप्राइज आपको देखने को मिला है कि इंटरनेशनल रिलेशंस में से किसी भी तरीके के क्वेश्चंस नहीं आए। हमें ये बात बहुत अच्छे से पता है कि इंटरनेशनल रिलेशंस जो है मेंस में जीएस पेपर टू के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, but when we come to prelims examination international relation वहां पर भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि अगर आप इंटरनेशनल रिलेशन के करंट अफेयर से चीजों को कनेक्ट करने की कोशिश करें, सो प्लेसेस इन न्यूज या फिर लोकेशन इन न्यूज या फिर जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, पिछले सालों में जो बैंक्स, इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के बारे में क्वेश्चन पूछे गए थे, उस तरीके के इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को, बॉडीज को, प्लेसेस, लोकेशन, मैपिंग वाली चीजें जो आईआर के साथ कनेक्ट होती थी कहीं ना कहीं, उनको पूरी तरीके से इग्नोर किया गया है। इंटरनेशनल रिलेशन से क्वेश्चंस नहीं पूछे गए। This was the very first surprise of UPSC. दूसरा अगर हम लोग यहां पर देखने की कोशिश करें तो यहां पर हमें यह देखने को मिलता है कि स्टेट पीएससी में तो हम लोगों ने ये ट्रेंड बहुत ज्यादा देखा है कि स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, क्योंकि स्टेट पीएससी में कहीं ना कहीं फैक्ट ज्यादा होते हैं, कंसेप्ट थोड़ा सा कम होता है। लेकिन यूपीएससी ने फिर से हमें यहां पर सरप्राइज किया है कि स्पोर्ट्स से भी यहां पर क्वेश्चंस पूछे गए हैं, कुछ अवार्ड से रिलेटेड भी पूछे गए थे, टेस्ट चैंपियनशिप से भी पूछे गए थे। प्लस करंट अफेयर से ऑब्वियसली बहुत कम क्वेश्चन आए हैं। जो मैंने आपको पिछली स्लाइड में बताया था कि करंट अफेयर से सात क्वेश्चन आए थे, अगर आप इसको थोड़ा सा सेग्रीगेट करने की कोशिश करें तो आपको यह पता चलेगा कि सात क्वेश्चन जो करंट अफेयर के थे उसमें से तीन तो खुद स्पोर्ट्स के ही थे। और जो आईआर की मैं बात कर रहा था पिछली स्लाइड में कि क्वेश्चंस नहीं आए हैं, कुछ ऐसे क्वेश्चन थे जो कहीं ना कहीं आईआर से कनेक्ट करते थे लेकिन मेजरली करंट अफेयर के थे, इसीलिए उसे करंट अफेयर के सेक्शन में रखा गया।
But the most important point is IR का छोटा वाला सेक्शन, और अगर आप स्पोर्ट्स के फैक्ट वाले सेक्शन को भी थोड़ा सा अलग कर दें तो करंट अफेयर से आपको सिर्फ एक क्वेश्चन देखने को मिला है, अदरवाइज हम लोग इसे सात क्वेश्चन तक ले सक, ले सकते हैं। सबसे बड़ी जो सीख हमें इस करंट अफेयर में जो भी यहाँ पर सरप्राइज हमें मिला है उससे ये सीख सकते हैं कि हम लोगों ने या फिर आप लोगों ने साल भर जो जितने भी सोर्सेस हैं करंट अफेयर्स के जितने भी फॉलो किए हैं, जो भी कोचिंग इंस्टीट्यूट के नोट्स मोटे मोटे कंपाइलेशन जो आपने पढ़े हैं, वो किसी भी तरह से आपको काम नहीं आए। What does that mean? That means कि बहुत ज्यादा कंपाइलेशन या सोर्सेस जो आप पढ़ रहे हैं करंट अफेयर्स के, हो सकता है वो आपको उतने काम ना आए जितने आप एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं। तो सबसे बड़ी जो सीख आपको इस सरप्राइज से मिल सकती है या फिर जो मिली है वो ये है कि द हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस, इन दो चीजों को अगर आप थोड़ा सा रिलीजियसली फॉलो करते हैं और जो बड़े बड़े मोटे मोटे कंपाइलेशंस होते हैं उनको इग्नोर करते हैं, even then you can make a good mark at current affair वाला टॉपिक। <clears throat> तीसरे नंबर का जो सरप्राइज है वो हमें ये देखने को मिला है कि जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्वेश्चंस थे वो बायोटेक्नोलॉजी से ज्यादा थे। See, we need to understand the fact in a very very clear way कि जब हम साइंस और टेक्नोलॉजी की बात करते हैं तो साइंस में जब हम बात करते हैं तो obviously we go to the NCERT वाला थिंग जिसमें हम लोग बायोलॉजी, फिजिक्स या केमिस्ट्री की तरफ ध्यान देते हैं, लेकिन जब हम टेक्नोलॉजी की तरफ जाते हैं तो स्पेस या डिफेंस टेक्नोलॉजी की तरफ जाते हैं। लेकिन पिछले दो सालों से जो रिसर्च चल रही है वैक्सीन वैक्सीन पे, जो पैंडेमिक का इशू हुआ है, उसकी वजह से यहां पर बायोटेक्नोलॉजी से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी में। ये जो सरप्राइज है इससे हमें सीखने को ये मिला है कि अब हमें साइंस एंड टेक्नोलॉजी के नाम पर सिर्फ एनसीईआरटी या फिर डिफेंस या स्पेस टेक्नोलॉजी पर डिपेंडेंट नहीं रहना है, बायोटेक्नोलॉजी या फिर नैनो टेक्नोलॉजी या फिर साइबर टेक्नोलॉजी पर भी हमें उतना ही ज्यादा फोकस करने की जरूरत है। नेक्स्ट जो सरप्राइज हमें देखने को मिला है वो काफी ज्यादा सरप्राइजिंग है, क्योंकि पॉलिटी के जो क्वेश्चंस हैं लक्ष्मीकांत जैसे जो सबसे ज्यादा रिलायबल सोर्स कहे जाते हैं उसमें से पूछे तो गए हैं, लेकिन वो डायरेक्टली नहीं पूछे गए हैं, उसमें इन डेप्थ Analysis की बहुत ज्यादा जरूरत थी। लक्ष्मीकांत जैसे सोर्स को जब आप फॉलो करते हैं तो ऑब्वियसली you know कि आपके बेसिक्स क्लियर होंगे, उसमें फैक्ट्स दिए होते हैं, लेकिन जो Analysis करने की चीजें होती हैं वो लक्ष्मीकांत में कहीं ना कहीं मिसिंग होती हैं। सो यानी कि एक सोर्स पर आप पूरी तरीके से रिलाय नहीं कर सकते हैं। ये एक हमें सरप्राइज देखने को मिला था। नेक्स्ट अगर हम लोग यहां पर देखते हैं तो पॉलिटी और हिस्ट्री में से हर साल क्वेश्चन आते हैं, लेकिन इस बार अगर आप पॉलिटी और हिस्ट्री को एडअप करने की कोशिश करो सो अराउंड 40 क्वेश्चंस, 40% पेपर जो है वो आपका पॉलिटी और हिस्ट्री में से निकल कर आया था। पिछले तीन या चार साल में इंटरनेशनल रिलेशंस, करंट अफेयर्स या फिर एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी ने जिस तरीके से यूपीएससी के प्रीलिम्स को डोमिनेट किया था, इस बार वैसा नहीं हो पाया। जो पुराना वाला ट्रेंड था यूपीएससी का, पांच छह साल पुराना वाला, उस ट्रेंड को वापस लाने की यहां पर कोशिश की गई है और हिस्ट्री और पॉलिटी को ज्यादा इंपॉर्टेंस दी गई है। इस सरप्राइज से हमें यह सीख मिलती है कि आप किसी भी अपने किसी फेवरेट सब्जेक्ट की तरफ पार्शियल या इंपार्शियल नहीं हो सकते, आपको हर सब्जेक्ट को उतने ही फोकस और उतने ही इक्वल ट्रीटमेंट के साथ पढ़ना है जितने इक्वल ट्रीटमेंट के साथ आप अपने स्पेशल या फेवरेट सब्जेक्ट को पढ़ते हैं।
नेक्स्ट जो सरप्राइज है हमारा वो सीसैट से रिलेटेड है। सी यहाँ पर जब हम लोग सीसैट के सिलेबस की बात करते हैं और पुराने पेपर्स उठाकर देखते हैं, उनके सॉल्यूशंस देखते हैं, तो हमें बहुत अच्छे से ये बात पता है कि जो सीसैट है उसमें comprehension, maths, reasoning, mental ability, decision making या फिर जो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस होते हैं उन सबको कहीं ना कहीं इक्वली प्रैक्टिस करवाया जाता है। लेकिन इस बार UPSC ने एक्सपेक्टेशन से ज्यादा क्वेश्चंस कंप्रहेंशन, मैथ्स और रीजनिंग से पूछे थे। आप सभी लोगों ने पेपर देखा ही है। डिसीजन मेकिंग या फिर मेंटल uh, एबिलिटी के जो क्वेश्चंस थे या फिर जो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन थे उनको काफी हद तक इग्नोर किया गया है और प्लस ये कंप्रहेंशन और मैथ्स के जो क्वेश्चंस थे उनका पलड़ा सीसेट में काफी हद तक भारी था। सीसेट से रिलेटेड एक और हम लोग यहाँ पर सरप्राइज देख लेते हैं कि जब हम लोग कंप्रहेंशन की बात करते हैं सीसेट में तो हमें ये बताया जाता है कि जो कंप्रहेंशन होते हैं वो बेसिकली या मेजरली दो तरीके के होते हैं। नंबर वन कि वो ये देखा जाता है कि या तो वो फिलोसॉफिकल है या तो वो साइंटिफिक डेटा या टेक्निकल है। सो उसमें हमें पता रहता है कि हाँ इसमें हमें डेटा पे ध्यान देना है और दूसरा हमें कंक्लूजन पे ध्यान देना है फिलोसॉफी वाले में। लेकिन इस बार के जो सीसेट के कंप्रहेंशन है उसमें दो तीन पॉइंट हमें अलग से देखने को मिले। पॉइंट नंबर वन, कंप्रहेंशन बहुत ज्यादा बड़े नहीं थे, मीडियम लेवल के थे, लेकिन उसमें से पांच या चार क्वेश्चन न निकालकर एक एक कंप्रहेंशन से एक ही क्वेश्चन निकाला गया ताकि स्टूडेंट का जो टाइम है वो ज्यादा वेस्ट हो सके और वो सीसेट को उतनी अच्छी तरीके से या ज्यादा नंबर तक अप्रोच न कर सके। पॉइंट नंबर टू, जो कंप्रहेंशन हमें सीसेट में देखने को मिले हैं वो पूरी तरीके से जीएस के नॉलेज पे ही डिपेंडेंट था। अगर आप इस साल के कंप्रहेंशन को देखते हैं तो इकोनॉमी के कंप्रहेंशन आए थे, जीएस पेपर फोर एथिक्स से रिलेटेड कंप्रहेंशन आए थे, यहां तक कि इकोनॉमी और एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी को तो कंप्रहेंशन में यहां पर काफी हद तक फोकस किया गया था। सो, अगर आपके जीएस की जो थ्योरीज हैं अगर वो बहुत ज्यादा क्लियर नहीं है तो इन कंप्रहेंशंस को सॉल्व करना भी आपके लिए बहुत ज्यादा टफ होता। सो, यहां पर UPSC करना क्या चाह रहा है कि सीसेट को जीएस के साथ कहीं ना कहीं कनेक्ट करना चाह रहा है। If you are good at GS you will be better at CSAT also. तो यहां पर जीएस के सब्जेक्ट्स को इग्नोर करने की वजह से सीसेट में भी आप मार खा सकते हैं। ये हमारे लिए एक सरप्राइज नया था। नेक्स्ट आते हैं, सरप्राइजेस की तो बात कर ली हम लोगों ने। अब हम लोग देखते हैं कि ये जो सरप्राइज है या जो पूरा पेपर है उससे आपको सीख क्या मिली है, लर्निंग्स क्या रही है हमारी। Number one, we need to go back to the basis basics. वेदों की तरफ दोबारा लौटने की जरूरत है हमें यहाँ पर। जब कोई भी स्टूडेंट नया नया तैयारी करता है या वो बिगिनर लेवल का होता है या फिर वो कुछ अटेम्प्ट्स अपने दे चुका होता है, तो वो स्टूडेंट जो कुछ अटेम्प्ट दूसरा तीसरा या फोर्थ अटेम्प्ट चल रहा होता है तो बेसिक्स तो उसके काफी हद तक क्लियर हो चुके रहते हैं कई साल पहले, लेकिन वो एडवांस लेवल पे चीजों को पढ़ने लगता है। एडवांस लेवल पे चीजों को पढ़ने से प्रॉब्लम ये होती है कि जो बेसिक्स हैं वो कहीं ना कहीं उसे इग्नोर करने लगता है। और बेसिक्स का जो सबसे अच्छा सोर्स है, आप और मैं हम दोनों ये जानते हैं कि वो एनसीईआरटी से अच्छा कुछ नहीं होता। सो लर्निंग हमारी सबसे बड़ी ये है कि आप एडवांस लेवल पे बड़े-बड़े एडिटोरियल्स, रिसर्च पेपर, बहुत महंगी और मोटी किताबें तो पढ़ ही रहे हैं, लेकिन एनसीईआरटी जो है वो कहीं ना कहीं उन बड़े-बड़े एडवांटेज जो एडवांस सोर्सेस हैं उनका बेस ही है। UPSC का सिलेबस आप देखिए और फिर एनसीईआरटी को कंपेयर करिए, UPSC का सिलेबस एनसीईआरटी के सिलेबस का एक एक्सटेंडेड वर्जन ही है। So don't forget to prepare your basics, भले ही आप कितने भी एडवांस लेवल पे क्यों ना पढ़ रहे हो, राइट। नेक्स्ट जो दूसरी लर्निंग हमने देखने को मिली है, इस बार का अगर आप पेपर देखते हैं, self study is a very good thing, लेकिन सेल्फ स्टडी वाला पेपर था नहीं इस साल का, क्योंकि सेल्फ स्टडी में आप अपने कंसेप्ट्स क्लियर कर सकते हो, आप अपने बेसिक्स क्लियर कर सकते हो, आप अपनी नॉलेज बढ़ा सकते हो। लेकिन जहां पर बात आती है इन डेप्थ Analysis की, उसके लिए आपको अच्छे गाइड और अच्छे मेंटर्स की जरूरत होती है जो आपको ये बता सकते हैं कि अगर आपका प्रॉपर एक टॉपिक तैयार हो चुका है तो उसे आपको नेक्स्ट लेवल पे कैसे लेके जाना है और उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के पर्टिकुलर टॉपिक को किसी दूसरे पर्टिकुलर सब्जेक्ट या टॉपिक से किस तरीके से कनेक्ट करना है, वो सेल्फ स्टडी से थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है। So if you are lacking a good guide और mentor, do find it, you are gonna need it in the next attempt, right. <clears throat> Next जो लर्निंग हमें देखने को मिली है कि अगर अब आप प्रीलिम्स क्लियर करना चाहते हैं तो सिर्फ प्रीलिम्स की पढ़ाई से आपका प्रीलिम्स बिल्कुल भी क्लियर नहीं होगा, अनटिल एंड अनलेस आप अपनी मेंस की तैयारी को भी अगर शुरू न करें। अगर आप इस बार का UPSC का प्रीलिम्स का पेपर देखते हैं, चाहे वो उनके क्वेश्चंस हो, उनके ऑप्शंस हो या फिर उनके स्टेटमेंट्स हो, उनमें आपको उसी तरीके का Analysis, उसी तरीके का विश्लेषण देखने को मिलेगा जिस तरीके का इन डेप्थ Analysis आपको मेंस में पढ़ने की जरूरत है। So you can not basically segregate the preparation of prelims and mains, you need to compile it, और आपको इस दोनों को पैरेलली साथ में लेके चलना पड़ेगा। So if you want Uh, clear the prelims examination, do prepare for mains, and if you want to uh, clear the mains examination, do also prepare for the prelims thing. Next जो लर्निंग हमें देखने को मिली है कि हम किसी भी सिंगल सोर्स पर पूरी तरीके से रिलाय नहीं कर सकते, आपके पास मल्टी लेवल के सोर्सेस होने चाहिए। जैसा कि हम लोगों ने बात की थी सरप्राइज में कि लक्ष्मीकांत से क्वेश्चंस तो आए थे लेकिन इनडायरेक्टली आए थे, तो ये वाले जो इस साल के प्रीलिम्स के क्वेश्चन थे, लक्ष्मीकांत आपकी बेसिक्स तो क्लियर कर लेता है लेकिन आपको वो उस लेवल का Analysis नहीं दे पाता। उस Analysis के लिए आपको दूसरे सोर्सेस को कहीं ना कहीं इंप्लीमेंट या एग्जीक्यूट करना पड़ेगा। और ये चीज सिर्फ और सिर्फ पॉलिटी के लिए नहीं बल्कि दूसरे सब्जेक्ट्स के लिए भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट लर्निंग पे हम लोग आते हैं कि प्रैक्टिस करना क्वेश्चंस को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, we very well know this, right, but practice करना अब आपके लिए और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो चुका है, क्योंकि पिछले साल तक आप लोग क्या करते थे कि प्रीलिम से एक महीने पहले ही मॉक टेस्ट ज्वाइन करते थे, लेकिन अब हमें वो मॉक टेस्ट की जो प्रिपरेशन है दो या ढाई महीने पहले शुरू करनी पड़ेगी। दस, बारह, पंद्रह, बीस, पचास मॉक टेस्ट से कुछ नहीं होगा, सौ से ज्यादा मॉक टेस्ट आपको यहां पर अटेम्प्ट करने पड़ेंगे। इसका सबसे बड़ा रीजन यह है कि कोई भी सब्जेक्ट या टॉपिक जो आपका बहुत ज्यादा स्ट्रांग है, बहुत अच्छा है, बट इवन then अगर आप उसके मॉक टेस्ट की तरफ नहीं जाते हैं तो आपको बेसिकली ये समझ में नहीं आता है कि जो सब्जेक्ट या टॉपिक आपका स्ट्रांग है उसके क्वेश्चंस में वैरायटी कितनी ज्यादा हो सकती है, और UPSC आपके बेसिक्स और नॉलेज के साथ वैरायटी लाती है क्वेश्चंस में और उसी के साथ हमें नए नए सरप्राइजेस देती है, राइट। सो अगर आपका नॉलेज ठीक है, बेसिक्स अच्छा है, एडवांस लेवल पे भी आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, do not miss your mock test. Prelim से पहले more than 100 mock test at least आपकी आंखों के सामने से गुजरने चाहिए with solution, that is very very important. Next जो लर्निंग हमें देखने को मिली है कि 2020 तक का अगर आप प्रीलिम्स देखते हैं तो तीन या चार क्वेश्चन तो ऑब्वियसली ऐसे होते ही हैं जो डाउटफुल होते हैं। फाइनल डिसीजन अगेन यहाँ पर यूपीएससी का ही रहता है, क्योंकि यूपीएससी का जो इंटरप्रिटेशन है वही हमें <clears throat> I am so sorry सही मानना पड़ता है। लेकिन अगर आप 2021 के क्वेश्चन पेपर को देखते हैं तो 15 से 16 क्वेश्चंस आपको ऐसे देखने को मिलते हैं जो पूरी तरीके से डाउटफुल कैटेगरी में हैं। इससे बेसिकली हम सीख क्या सकते हैं, हमारा जो एक्सपेक्टेड cut off है, जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं इस साल का, वो 92 है। लेकिन अगर ये 15 या 16 क्वेश्चंस की वजह से अगर आपका जो फिलहाल एक्सपेक्टेड जो मार्क्स हैं अगर वो 80 के आसपास भी पहुंच रहे हैं, प्लस माइनस थ्री, एटी के आसपास भी पहुंच रहे हैं, तो आपको लूज जो होप है आपकी वो लूज नहीं करनी है मेंस के लिए, क्योंकि ये 15-16 क्वेश्चन जो अभी भी डाउटफुल हैं अगर इसमें से आपके 50% भी सही हो जाते हैं तो आप कहीं ना कहीं मेंस के लिए रेडी हो सकते हैं। So if you are even getting 77 और 83, अराउंड एवरेज 80, सो आपको अपनी मेंस की प्रिपरेशन चालू करनी चाहिए। You could be giving the mains examination this year only, don't lose your hope at all. मान लीजिए अगर आपका लक फैक्टर कहीं ना कहीं आपके साथ काम नहीं करता है, मेंस की प्रिपरेशन आप शुरू कर देते हैं और अगर आपका नाम लिस्ट में नहीं आता है, तब भी वो आपको बहुत ज्यादा नुकसान नहीं पहुंचाने वाला है, क्योंकि जो लर्निंग हम लोगों ने पिछली स्लाइड्स में देखी उसमें हम लोगों ने ये देखा कि प्रीलिम्स क्रैक करने के लिए मेंस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सो अगर आप इस साल इसी वज-, इसी तारीख से, इसी वक्त से मेंस की प्रिपरेशन शुरू करते हैं तो अगले साल के प्रीलिम्स के लिए वो आपको काम आने वाली है, राइट। सो अगर आपको इस Analysis से रिलेटेड किसी भी तरीके की इंफॉर्मेशन चाहिए, you can contact us on this number. ये हमारा एक इंट्रोडक्शन Analysis वीडियो था। इसके बाद जितने भी क्वेश्चंस हैं उनको हम लोग सब्जेक्ट वाइज कैटेगराइज करके एक एक क्वेश्चन का डिटेल सॉल्यूशन विथ आंसर्स आप लोगों के सामने वीडियो के तौर पर लाएंगे। Okay, so stay connected to us. Thank you very much. I will see you in the next video. Thank you.